चंता ने मन बना लिया है कि दलालों दमादों का जलवाय जलाल वापिस नहीं लाएंगे क्या कॉंग्रिस नहीं चाहती भारत ड्रग्स मुक्त हो और ड्रग्स मुक्त होगा कैसे जब डीलिंग में कॉंग्रिस के निता लगे होंगे ड्रग्स के चुनाव जीतने के लिए वो किसी भी तरह के व्यक्ति के साथ हाथ मिला सकते हैं चाहिए वो ड्रग्स के दलाल हो डीलर हो या फिर बड़े-बड़े माफिया के लोग हो यही पुपिंदर हुड़ा जीते जिन्होंने आपकी जमीन हड़पी थी दो रुपे में जिन्होंने बड़े-बड़े सेटों को आपकी जमीन दी क्रोड़ों रुपे में लेकिन आपको दिये दो रुपे यह कॉंग्रेस तो रस मलाई खाने आती मलाई खाने आती है और अपनी कमाई करने आती है जन्ता की भलाई करने कॉंग्रेस कभी नहीं आती है जनता का रिस्पॉंस बहुत शांदार है, जनता ने मन बना लिया है कि दलालों दमादों का जलवा जलाल वापिस नहीं लाएंगे, दलितों पर अत्याचार की जो प्रयोगशाला कॉंग्रेस हर्याना को बनाना चाती ऐसी कॉंग्रेस को नहीं लाएंगे, और जमीने हरपने वाली कॉंग्रेस को नहीं लाएंगे तीसरी बार कमल का बटन दबाकर फिर भारती अंता पार्टी की सरकार बनाएंगे मेरा एक सवाल राहूल गांदी जी और खडगे जी और विशेश तोर पर भुपेंदर हुडा जी से ये जो आप लेटर देखेंगे तो तुशार गोयल है चेर्मेन आर्टी आई डिपार्टमेंट दिल्ली रुद कॉंग्रेस के इनका हुड़ा परिवार से क्या रिष्टा है और पांच हजार क्रोड की ड्रग्स पकड़ी गई क्या राहुल गांदी जी की कॉंग्रेस में जब दलाल दमाद का जलवाय जलाल कम पड़ गया तो अब ड्रग्स की भी डिलिंग शुरू करती है दलितों पर अत्याचार हो किसानों की जमीने लूटने की बात हो वहां से आगे बढ़ते बढ़ते आज पांच हजार क्रोड के ड्रग्स के रैकेट में तुशार गोयल का नाम आता है तो मेरा सवाल है मैं अपनी जानकारी के लिए देश के लिए पूछेना चाहता हूँ तुशार गोयल का पांच जार क्रोड के ड्रग्स रैकेट में जो आए हैं कॉंग्रिस के पता दिकारी है हुड़ा परिवार के साथ इनके संबंद क्या है वोपेंदर हुड़ा जी दप पकड़ी जाती तो उसका विरोध करती है उसके खिलाफ नेरेटिव को विगाडने का कॉंग्रिस का एको सिस्टम काम करती है अगर पोर्ट पे ड्रग्स पकड़ी जाए तो कॉंग्रिस चिंता में आ जाती है अगर असम के मुक्यमित्री ड्रग्स के उपर बल्डूजर चल साथ मिला सकते हैं चाहिए वो ड्रग्स के दलाल हों डीलर हो या फिर बड़े-बड़े माफिया के लोग हो राहुल गांदी जी और खडगी जी एक इस बात का जवाब दे और दूसरा जो करनाड़क में बारा सो किसानों ने आतम हत्या की क्या बारा किसानों के घरों में भी जाहुल गांदी और खडगे जी गए और क्या मुआवजानों को दिया है सर डजी बोलते हैं कि जैसे हमारी सरकार आती है तो जो सम्भू गोड़ रहा है उसको हम पोल देगे तो किस तरह से देखे उसकी प्यान को तो मेरा सीधा सवाल ये है कि ऐसी कौन सी घुट्टी उनक के पास है लोकसरवा चुनाव खत्म हुए सब खत्म हुआ था हर्याना के चुनाव आए फिर शुरू हुआ मेरा इतना ही कहना है किसानों के हित में अगर किसी ने काम किया तो निरेंदर मोधी जी यही भुपिंदर हुड़ा जी थे मैं किसानों को याद करवाना चाहता हू यही भुपिंदर हुड़ा जी थे जिन्होंने आपकी जमीन हड़पी थी दो रुपे में जिन्होंने बड़े-बड़े सेटों को आपकी जमीन दी क्रोड़ों रुपे में लेकिन आपको दिये दो रुपे यह यह वही भुपिंदर हुड़ा जी है जिन्होंने कमेटी के चेर्मेन थे MSP को कानूनी रूप देने के लिए स्वामिन्यात्यन के मेटी इर्पोर्ट को लागू करने के लिए उड़ा जी ने उन आठ सालों में क्यों नहीं लागू करवाई अब क्या कौन सा तीर उनके पास आगया है भाई सवाल ये खड़ा होता है कि कॉंग्रेस की जब सरकारें थी तब इन्होंने कुछ ने किया मोधी सरकार ने तीन गुना ज़्यादा खर्चा किया है MSP करीद करने पर और अब 24 की जो भी फसलों को हम खरीद देंगे 31 रुबे क्यूंटर धान करी देंगे 10,000 रप्या किसान को देंगे और किसान को समरित संपन करने का काम हम जो कर रहे हैं आगे जारी रखेंगे नशा मुक्त हर्याणा भारती जनता पार्टी लगातार काम कर रही है और हर्याणा में कॉंग्रेस के लोग उनके साथ हाथ मिला रहे हैं फिर जागे कहें कि हर्याना को नशा मुक्त करेंगे अगर ऐसे डीलर जो ड्रक्स बेचते हों उनके साथ इनके संबंध है तो आप समझ लिए हर्याना में नशा कहां से आता है आज हर्याना वासियों को पता चल गए कॉंग्रेस हिमाचे में वाइदा इसलिए पूरे नहीं कर पाई कि कॉंग्रेस ने कभी वाइदे पूरे करने की इच्छा ही नहीं जिताई कॉंग्रेस तो रसमलाई खाने आती मलाई खाने आती है और अपनी कमाई करने आती है जंता की भलाई करने कॉंग्रेस कभी नहीं आत पार्च!